तो दोस्तों मैं घर से निकला हूँ क्योंकि सुबा से ही बारिज घर से निकल नहीं पाया अभी थोड़ा वारिज थम गया तो मैं देखने के लिए आया कि डिफू का जो नदी है वो पानी वो ज़्यादा हुआ कि नहीं हुआ कितना बड़ा हो गया है पानी का जो वो है तो उसी को देखने के लिए मैं घूमने के लिए आया ये दिखिए थोड़ा थोड़ा पानी आना सुरू हो गया क्योंकि अगर लगतर दो तीन दिन से अगर ऐसा बारिज सोने से ये नदी ज़्यादा हो सकता है ये नदी का पानी जो है ज़्यादा आ सकता ह तो अभी थोड़ा थोड़ा आना शुरू हो गया, चलिए आप लोगों को दिखाता हूँ, कहा कहा कितना जादा पानी आया है, यहां से अभी पानी दिखाऊंगा आप लोगों को यह देखे, पानी जो है, यह जो नदी है, यह थोड़ा पानी आना शुरू हो गया है, क्योंक ये डिफू का नदी है हो ज़लिए दिखा तहां लोग विफ मधगें है Testste where क्योंड नदी का पानी डेकं साइड शाट में कि यह साइड शाट में आप लोग देख आ ये दिफू नदी का पानी है फोर फजब पानी आना अ時 शुरू हो गया ये देखिए इसे नदी का जो पानी है वो अभी आना सुरू हो गया अगर बारिश तीन दिन अगर ऐसे ही लगतार अगर बारिश होने से ये और भी ज़्यादा पानी आ सकता है यहां बे फ्लाट हो सकता है और कहां कहां वह है सब कुछ दिखाऊंगा आप लोगों को मैं तो रह घूम रहा हूँ कि वारिश के वज़ा से कहां कहां फ्लाट हुआ कहां का पानी ज़्यादा हुआ वही देखने के लिए आया हूँ क्योंकि सुबा से निकल नहीं पाया वारिश के वज़े से अभी थोड़ा वारिश थम गया तो मैं घर से निकल की आया हूँ तर देखने के लिए यह देखिए जो साइट में इस तरफ से खुमने के लिए यह देखिए नदी का जब पानी है वह अभी थोड़ा ज्यादा हो चलिए आगे भी दिखाता हूँ आप लोग पार्क है चले तोरा घुमके देखते यहां का जो नदी है डिफु का जो नदी है यह कितना बारा हुआ है क्योंकि आज सुबा सही बारिश है तो बारिश के वज़े से किता पानी आया है चलो देखते है कि शुबा से निकल नहीं पाया अभी थोड़ा थोड़ा बारिस थम गया तो हम निकल के आया थोड़ा देखने के लिए कि दिफु का नदी जो है वो कितना बड़ा हुआ है तो चलिए देखते ही यह साइट सैट में चल रहा हूँ नदी बात में दिखाऊंगा अप लोगों पहले साइट सैट का यह पार्क दिखा रहा हूँ आप लोगों को चो नदी का किनार किनार में बनाया है इस तरह से जानों के लिए ओ यह तो बहुत लंबा है चलिए कहा तक चलते है कि दिखाता हूँ आप लोगों को तो यह तो टूड़ गया यहां पर कि धर बारिज ज्यादा होने से पानी ज्यादा आता है यह जो नदी है तो चलिए यह तो तो यह देखिए यह पानी आना सुरू हो गया धिरे धिरे पानी तो आगा यार यह चोड़ा सा घूमने के लिए पार्ग जैसा बनाया है यह नदी का साइट साइटी और यह मेंज ब्रेश से उपर है धर से आता है यह पानी थोड़ा ज्यादा ही हो गया पानी अगर कल परसो अगर इस तरह से बारिज देने से यह नदी पूरा बरा हो जाएगा कि थोड़ा आगे दिखता है अगर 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 में मार्केट का जो नदी है यह पानी थोड़ा थोड़ा आना शुरू हो गया और ज्यादा आने से थीक था यह सब चला जाता था दूसरा साइट का यह धरम नला साइट का है तो यहां का जो नदी है पानी थोड़ा सुग घया साइट यह ज़्यादा नहीं है इस तरफ भी पानी थोड़ा सही आया है देखिए इस तरफ से जाने के लिए ये बना दिया है साइट साइट में नदी का जो साइट साइट है तो इसा करके अपलोग पुरा जा सकते हैं यहां पर और यह जो नदी का जब पानी है देखिए जम के इतना बड़ा नहीं है जमेन मार्केट जो है उधर है देखिए यह बिल्डिंग है उपर रैस्ट्रेन है यह देखिए इधर का जो पानी है इतना ज़्यादा नहीं है चलो थोड़ा आके घुमते है तो वेसा करके जा सकते हैं मैं भी पहली बार आ रहा हूं इस तरफ क्योंकि बारिश हुआ था देखने के लिए निकला था में घर से लेकिन अभी आके देखा तो यहामें फ्लाप नहीं है तो इधा तो पुरा यह सब भरता है यह दा नादी में तो चलो उधर में नहीं चलते है यह देखिए तो पानी तो इतना ज्यादा नहीं हुआ तो चले दोस्तों में मार्केट का तो देख लिया अभी अभी देखते हैं प्लूज भी साइट में चिल लिए है जे इंडर्स्ट्रिस और कॉमर्स डिपार्ट्मेंट जो है उसका सामने का जो नदी है उसको देखाता हूं अप लगों कुँ तोरे बापने बापने तो थोरा थोरा पानी आना तो शुरू हो गया साइट में दिकाता हूं पूरे बाप बाप पूरे बापर शुखे है तो दोसा साइट है इस तरफ ओ दोश्तों दिफ़का जो अटना नदी है मैंने फूरा घूम लिया धेह लिया मोई वारी शो रहा था सब्सक्रांदी मैं और फ्लाट हो चुका है तो इसलिए मैं देखने लिए निकला थे लेकिन डंबी देखा कुछ भी फ्लाट नहीं हुआ पानी जदा नहीं थोरा थोरा ही आ रहा है